श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि आज है 6 सितंबर, यानी कि हरतालिका तीज का बहुत ही पावन सा दिन, और ये वही दिन है जिस दिन हमें अपने घर पे fhulera दीपक लगाना होता है, जिससे हमारी फैमिली हमेशा खुश रहे और शिव शंभु भोलेनाथ हमारे परिवार की रक्षा स्वयं करेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले मेरी तरफ से आप सभी को, यानी कि the natural planet की तरफ से आप सभी को, मेरी सभी बहनों को आपको हरतालिका तीज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज रात में आपको एक fhulera दीपक अपने घर पे लगाना है, जिससे आप भोले शंकर मां सती को खुश कर सकते हो, ठीक है ना। सबसे पहले बात करते हैं कि वो दीपक हमें लेना कौन सा है। आपको इस उपाय में दीपक लगाना होगा चौमुखी दिया। कौन सा? चौमुखी। ध्यान रखिएगा, आपको इस उपाय में मिट्टी का दीपक नहीं लेना है। अपने घर पे क्या बनाना है, इस प्रकार से आपको आटे का दिया बनाना है ना। मैंने आपको बताया है कि जब आटे का दिया चौमुखी बनाना हो तो गोल मत बनाया करो, है ना। कैसे बनाना चाहिए, फिर आपको चौकोर दीपक बनाना चाहिए। इससे क्या फायदा होगा कि जब चौकोर बनाओगे तो आपको बत्ती रखने में क्या होगी, आसानी होगी। जैसे इस बहन ने क्या बनाया है, देखो चौकोर बनाया है, बत्ती ऐसे रख दी है, रख दिया। fhulera का दिन कभी भी हमें किसी और चीज का दीपक नहीं लगाना चाहिए, बल्कि कौन सा दीपक लगाना चाहिए, आपको घी का दिया लगाना चाहिए, वो भी गऊ माता का। मेरी बात समझ में, दीपक रेडी हो गया। अब अब आप इस दीपक को लगाओगे कहां पे, सबसे पहले ये समझो। इसके दो नियम हैं। पहला नियम तो ये है कि आपने जिस मंदिर में fhulera को बांधा है उसी स्थान पर नीचे महादेव के शिवलिंग के पास में दीपक को प्रज्वलित करना है। पहला नियम यह कहता है। अब अगर मान लीजिए fhulera आपने नहीं बांधा तो आप किसी भी ऐसे मंदिर चले जाओ जहां पे क्या हो, fhulera पहले से बंधा हो। एक डाउट और होता है कि भैया हम लोग मंदिर नहीं जा सकते हैं, हम लोग तो शाम को, क्योंकि यह उपाय कब करना है, रात में करना है, प्रदोष काल के बाद में, तो हम मंदिर नहीं जा सकते, रात हो गई है। तो आप इस उपाय को अपने घर के मेन गेट के बाहर भी क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं ना। चलो सबसे पहले समझते हैं क्या करना है। आपके घर में जो भी पौधा लगा हो उसकी एक पत्तियों को लोगे, किसी भी एक पत्ती को ले लेना। ध्यान रखिएगा तुलसी माता का पत्ता नहीं होना चाहिए, कोई भी एक पत्ता ले लो और अपने घर के मेन गेट के बाहर या फिर जहां पे fhulera बंधा है वहां पर सबसे पहले क्या करेंगे, इस पत्ते को रख देना। जमीन पर पत्ता रखने के बाद में उसी पत्ते के ऊपर आपको क्या करना है, जो मैंने आपको चौमुखी दिया दिखाया उस चौमुखी दीपक को रख वहां पे रख करके और आपको इस दीपक को प्रज्वलित करना है। जब आप इस दीपक को प्रज्वलित कर रहे हो तो माता सती का भी ध्यान करेंगे, भगवान शंकर का भी ध्यान देंगे, भगवान कार्तिकेय का भी ध्यान लेंगे और भगवान गणेश का भी ध्यान करते हुए, इन चारों लोगों का ध्यान करते हुए एक एक बत्ती लगाना स्टार्ट करेंगे। मतलब कि एक बत्ती भगवान शिव के नाम की, एक बत्ती मां पार्वती, एक बत्ती भगवान कार्तिकेय और एक बत्ती किसके नाम की, भगवान गणेश के नाम की, पूरे शिव परिवार का नाम लेकर के इस दीपक को जला देना। साथ ही साथ अगर आपके पास में लौंग हो तो दो लौंग के टुकड़ों को जलते हुए दीपक के अंदर, जो आपकी फैमिली की, जो आपके परिवार की दिक्कतें हो, परेशानियां हो, तकलीफें हो, खत्म नहीं हो पा रही हैं, उन समस्याओं का निवारण के लिए आपको दो लौंग के दाने को डाल देना। यकीन मानिए जो भी व्यक्ति इस उपाय को fhulera दीपक के नाम से जाना जाता है कर लेता है, उनके घर में कभी भी कोई तकलीफें नहीं आती और उनका परिवार हमेशा सुखमय तरीके से अपना जीवन व्यतीत करता है, ठीक है ना। <clears throat> करके देखिएगा। तो यहाँ पे हम सभी लोगों ने बात कर ली है अपने किसके, अपने पहले उपाय की। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। यह उपाय भी हरतालिका तीज का बहुत फेमस सा उपाय है। जैसे मान लीजिए कि आपके घर का कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसकी बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही, वो रोग से ग्रसित है, रोग से बहुत परेशान है और इवन आपके खुद के पैसे उसकी इलाज कराने में बहुत ज़्यादा खर्च हो रहे हैं, उसके लिए आपको लेना है मात्र एक काली मिर्च। ध्यान रखिएगा, खड़ी काली मिर्च आपको लेनी होगी, ठीक है ना, सिर्फ एक काली मिर्च लेना। इस एक काली मिर्च को जो व्यक्ति आपके घर में बीमार पड़ा हुआ है, यहाँ मैं बीमार व्यक्ति को बना दे रहा हूं, ठीक है ना, उसके ऊपर से क्या करना है, 21 टाइम्स एक ही काली मिर्च को 21 बार सर से लेकर के पैर तक क्या करना है, आपको घुमाना होगा, ठीक है ना। घुमा लिया आपने, लेकिन ध्यान रखिएगा कौन सी दिशा में घुमाओगे, जिस दिशा में घड़ी घूमती है उसी दिशा में आपको क्या करना है, 21 बार घुमाना होगा। घुमाने के बाद में आपको इसे लेकर के अपने घर की छत पे जाना है, ठीक है ना। कहां पे, छत पे। अब मान लीजिए आप छत पे नहीं जा सकते हो तो जिस स्थान से खड़े होकर के आपको चंद्र देवता के दर्शन हो रहे हो उसी स्थान पे खड़े होकर के चंद्र देवता को उस एक काले मिर्च को दिखा करके और खूब तेजी से किसी भी दिशा में अगर आप फेंक देते हैं तो जो उस व्यक्ति की बीमारियां होंगी, जो उस व्यक्ति की तकलीफें होंगी, अगर उसे दवा असर नहीं कर रही है तो उसे दवा भी क्या करेगी, असर करना स्टार्ट कर जाएगी। इतनी ताकत होती है हरतालिका तीज पे उपाय करने वाले मात्र इस एक काली मिर्च की, ठीक है ना। भूलिएगा नहीं कोई लोग, हर व्यक्ति को, हर इंसान को इस उपाय को करना है जिससे आपको बहुत ज़्यादा सुविधा हो पाए, ठीक है ना। तो पहले उपाय, दो उपाय की हमने बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। और ये जो तीसरा उपाय है वो आपको करना होगा चावल के दाने के साथ में। लेकिन क्या इसके फायदे हैं और कैसे करना है मैं आपको तब बताऊंगा जब आप सभी लोग करेंगे वीडियो को लाइक, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है ना। चलो बात करते हैं इस उपाय की। सबसे पहले बात करते हैं कि भैया इस उपाय को करने से हमें बेनिफिट क्या होगा। जैसे मान लीजिए कि बरसों से आपकी कोई ऐसी इच्छा है, कोई ऐसी कामना है जो अधूरी रह जा रही है और वो पूरी ही नहीं हो पा रही है, तो आप सभी को इस उपाय को करना होगा, ठीक है ना। इसके लिए हमें लेने हैं चावल के कितने दाने? सात चावल के दाने लेना, इससे ज्यादा आपको नहीं लेना। कितने? सात चावल के दाने लेना। इन सात चावल के दाने को लेके कहां पे जाएंगे? ऐसे स्थान पे खड़े होना, चाहे अपने घर की छत पे, घर के बाहर, घर के अंदर, जहां पे भी खड़े होना है। खड़े होकर के जिस स्थान से चंद्र देवता के आपको दर्शन हो रहे हैं, क्योंकि देखो हरतालिका तीज के दिन चंद्र देवता का भी बहुत बड़ा महत्व है। जो हरतालिका तीज होती है और जो करवा चौथ होता है, सेम सेम समझ लो रहता है, एकदम एज इट इज. बस पूजा करने का जो तरीका है दोनों में डिफरेंट होता है, वरना सारे तरीके सेम है, है ना। तो क्या करेंगे, उन सात चावल के दाने को चंद्र देवता के ऊपर से बालचंद्रेश्वर महादेव, फिर से बोल रहा हूं कौन से महादेव, बालचंद्रेश्वर महादेव के नाम से सात बार घुमा करके और फिर आपके ही घर में जो महादेव का शिवलिंग हो उन्हीं के ऊपर लेके आएंगे। और सबसे पहले चावल को चढ़ाने से पहले एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके और उन सात चावल के दाने को अपनी मनोकामना, अपनी इच्छा कहते हुए महादेव के शिवलिंग के ऊपर अगर आप समर्पित कर देते हैं इस हरतालिका तीज पे, तो आने वाले दो से तीन महीने में बरसों पुरानी जो आपकी मनोकामना होगी, जो आपकी विशेष होंगी, वो पूरी होती हुई नजर जरूर आएगी, ठीक है ना। कितने उपाय हो गए? तीन उपाय की हमने बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के सबसे आखिरी और बहुत ही छोटे से उपाय की, लेकिन उससे पहले आपको एक छोटी सी जानकारी मैं देना चाहता हूं कि आप लोग के द्वारा बहुत सारे ऑर्डर आए थे, उन सभी ऑर्डर को मैंने भेज दिया है। जिसने बुक मंगाई थी बुक भिजवा दिया, जिन्हें जिसने रुद्राक्ष मंगवाई थी ओरिजिनल रुद्राक्ष आप तक पहुंच गया है। लेकिन इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताना चाहता हूं, अगर कोई पैकेट आपको डिलीवरी से पहले खुला हुआ मिले तो उस पैकेट को रिसीव नहीं करना है, वरना आप मेरा नुकसान करा देते हो, ठीक है ना। इसीलिए कहता हूं आप पहले उसको देख लो कि खुला तो नहीं है, उसके बाद ही रिसीव किया करो। और अगर आपको भी कुछ ऐसे ही ऑर्डर करना है जैसे और लोगों ने ऑर्डर किया है, तो आप हमें मैसेज करिएगा nine double zero five six four three three four five, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आप मुझे मैसेज करिएगा। चाहे आपको कोई बुक चाहिए हो, कोई रुद्राक्ष चाहिए हो, कोई पूजा पाठ का सामान चाहिए हो, मैं आपके घर तक डिलीवर जरूर करूंगा, ठीक है ना। चलो अब बात करते हैं इस चौथे उपाय की। चौथे उपाय के सबसे पहले बात करते हैं, इसका एक फायदा है और वो है नजर लगने को लेकर ना। जैसे मान लीजिए कि ये सोचते हो कि भैया हमारे घर में नजर टोने टोटके बहुत ज्यादा लगते हैं, हम लोग तो बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं, इसके लिए कोई उपाय बता दो क्योंकि हम लोग अब तो बहुत परेशान हो चुके हैं। तो आपको क्या करना है, एक सौ आठ चावल के दाने को लेना है ना, इससे ज्यादा मत लेना, सिर्फ एक सौ आठ चावल के दाने गिन करके लेंगे। उन एक सौ आठ चावल के दाने को उठाना, फिर से वही काम करना है। अब यहां पे जानते हो दो ही ऑप्शन है, पहला या तो आप अपने घर की छत पे चले जाओ, दूसरा या तो आप अपने मेन गेट के बाहर जाना है, ठीक है ना, अंदर खड़े होकर के इस उपाय को नहीं करना।
कितने दाने हैं? 108 चावल का दाना। उन 108 चावल के दाने को चार भाग में बांट लो, जरूरी नहीं इक्वल इक्वल हो, छोटा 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 करके चार भाग में बांट लो। अपने घर की छत पे खड़े होकर के अपने घर के छत के चार के चार कोनों में आपको थोड़ा थोड़ा उन 108 चावल को इस कामना से समर्पित करनी है कि हम यह चावल का दाना चिड़ियों के लिए समर्पित कर रहे हैं। इससे क्या होगा, जो आपके नजर टोने टोटके घर में लग रहे होंगे ना, जब कोई चिड़िया आकर के उन चावल के दाने को चुग करके जाएगी, खा करके जाएगी, तो आपके घर से नजर टोने टोटके हाय को इसी हरतालिका तीज से वापस लेके चली जाएगी, जिससे कोई भी व्यक्ति आपके घर में कभी भी किसी को नजर नहीं लगा सकता। ठीक है ना, करके जरूर देखिएगा। तो बाकी मैंने कोशिश की आप सभी को हरतालिका तीज की इस fhulera दीपक को अच्छे से समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। कुछ पूछना है, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरे जितने भी भाई बहन आवाज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।